एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने channel MSA study talks पर। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे उन कैंडिडेट्स के लिए जो इंतज़ार कर रहे हैं झारखंड स्पेशल ब्रांच आरक्षी का। देखिए, बहुत जल्द झारखंड में झारखंड कर्मचारी चयन आयोग यानी jssc इस वैकेंसी को रिलीज़ करने वाले हैं। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे संभावित सिलेबस क्या होने वाला है, इसमें बात करेंगे योग्यता, उम्र सीमा और भी बाकी बदलाव, जैसे दौड़ पहले होगा या बाद में, और दौड़ होगा तो फिर कितना होगा। तो पूरी डिटेल्स में आपको जानकारी बताएंगे, वीडियो को लास्ट तक बने रहिएगा। और बस इतना ही रिक्वेस्ट रहेगा, इस, इस तरह की जानकारी प्लीज़ अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। और चैनल पर नए हैं या चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो झारखंड से जुड़ी हुई लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर रखिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। झारखंड कर्मचारी चयन आयोग की महत्वपूर्ण वैकेंसी जो आने वाली है स्पेशल ब्रांच आरक्षी के बारे में आपको डिटेल्स में जानकारी बताएंगे। उससे पहले थोड़ा सा जानकारी के लिए यहाँ पे बता दें, ये वैकेंसी आपका 2018 में आ चुका था, जिनको बाद में फिर इसको क्या किया गया है, विज्ञापन को रद्द किया गया है। तो यहाँ पे देखिए, विशेष शाखा आरक्षी प्रतियोगिता 2018 में आया था और इसी के आधार पर आपको संभावित सिलेबस बताएंगे और बाकी और भी कुछ चेंजेस जो होने वाले हैं उसी के बारे में डिटेल्स में बात करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए एक एक करके डिटेल्स में आपको जानकारी बताएंगे। तो सबसे पहले बात करेंगे कि टोटल वैकेंसी कितना आने वाला है, कितना पोस्ट के लिए कितना पद यहाँ पे होने वाले हैं। तो देखिए यहाँ पे जो, जो 2018 में वैकेंसी आया था इसी के आसपास आएगा, हो सकता है इससे ज़्यादा या कम, लेकिन इसके ज़्यादा कम बेसी नहीं होने वाला है। यहाँ पे देखिए सबसे पहले क्या बात है कि विशेष शाखा आरक्षी क्लोज कैडर में टोटल अनारक्षित और सामान्य के लिए यहाँ पे 506 पद थे, जबकि अनुसूचित जनजाति के लिए दो सौ तिरसठ, उसके बाद अनुसूचित जाति के लिए 101, अत्यंत पिछड़ा वर्ग यानी बी सी वन के लिए यहाँ पे इक्यासी और बी सी टू के लिए यहाँ पे इकसठ, टोटल देखिए यहाँ पे 1012। और यहाँ पे देखिए आरक्षित कोटि के रिक्तियों के विरुद्ध आरक्षित वर्ग के महिला, यहाँ पे महिलाओं के लिए यहाँ पे 25 सीट रहेंगे। और बाकी देखिए आजा आजा यानी अनुसूचित जनजाति की रिक्ति के अधीन आदिम जनजाति की यहाँ पे है 6। टोटल अगर माना जाए तो देखिए ये वैकेंसी आपका लगभग 1000 प्लस ये पदों पर आने की बहुत ज़्यादा चांस है। ठीक है, तो ये बहुत अच्छा यहाँ पे आप लोगों के मौका है, एक अच्छा वैकेंसी बहुत जल्द आने का उम्मीद है। इस वैकेंसी की आप लोग तैयारी शुरू कर दीजिए।
तो यहाँ
पे देखिए अब बात करेंगे वेतनमान। वेतनमान क्या होने वाला है, साथ ही योग्यता क्या है और उम्र सीमा, तीनों चीज़ों के बारे में एक साथ यहाँ पे बताएंगे। उसके बाद आपको संभावित सिलेबस के बारे में बताएंगे कि आप लोगों को तैयारी कैसे करना है, आप लोगों का एग्जाम किस तरह से होगा और दौड़ क्या होगा, वो सब बाद में बताएंगे। पहले देखिए यहाँ पे वेतनमान के बारे में क्या दिया हुआ था।
कि आरक्षी पद के लिए यहाँ पे वेतनमान जो है पाँच हज़ार दो सौ से लेकर बीस हज़ार दो सौ और ग्रेड पे जो है वो अलग से है दो हज़ार, ठीक है। और इसके साथ अगर बात की जाए योग्यता का, तो वेतनमान आप लोगों को यहाँ पे पता चल गया होगा कि पाँच हज़ार दो सौ से लेकर बीस हज़ार दो सौ का वेतनमान है और ग्रेड पे है आपका अलग से दो हज़ार। और योग्यता के बारे में अगर बात की जाए तो ये वैकेंसी आपका टेन प्लस टू यानी बारहवीं कक्षा उत्तीर्ण वाले स्टूडेंट्स के लिए है। लेकिन लेकिन एक बात, इसमें भी आपका नया रूल्स जो है jssc के अंतर्गत होने वाली किसी भी प्रतियोगी परीक्षाओं के अंतर्गत जो नई चेंजेस किया गया है न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता, वो इसमें भी अनिवार्य रहेगा। जैसे कि टेन प्लस टू यानी मैट्रिक और इंटर दोनों ही आपका झारखंड राज्य में अवस्थित किसी भी मान्यता प्राप्त विद्यालय से आपका यहाँ पे मैट्रिक इंटर होना अनिवार्य होगा। साथ ही अगर आप आरक्षण कोटि के अंतर्गत आएंगे तो आपको यहाँ पे आपके लिए नियम शिथिल रहेगा, यानी आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाला है, ये नियम भी इसमें लागू रहेगा। तो अब बात करेंगे उम्र सीमा। देखिए यहाँ पे जो अगर बात की जाए उम्र सीमा को, तो यहाँ पे उम्र सीमा की जो गणना है एक आठ दो हज़ार अठारह रखा गया था दो हज़ार अठारह में। तो यहाँ पे जानकारी के लिए बता दें कि झारखंड उत्पाद सिपाही में जो वैकेंसी निकाला गया था दो हज़ार इक्कीस कर दिया गया था, जिसके बाद ये मामला फिर कोर्ट में गया और अभी jssc ने इसको दोबारा से चेंजेस किया गया है। तो मुझे लग रहा है कि इसमें जो उम्र की गणना होगा वो एक आठ दो हज़ार अठारह ही रख सकते हैं jssc. बाकी आने वाले दिन में आपको अपडेट मिल जाएगा, ठीक है। तो एक आठ दो हज़ार अठारह जो था वो मुझे लग रहा है जहाँ तक इसमें jssc एक बार फिर से एक आठ दो हज़ार अठारह रख सकता है, ठीक है। तो ये तो रहा आपका उम्र की गणना। अब देखिए यहाँ पे अनारक्षित सामान्य वर्ग के लिए जो न्यूनतम उम्र सीमा होगी वो होगी उन्नीस वर्ष और मैक्सिमम होगा वो होगा ट्वेंटी फाइव ईयर्स, ठीक है, यानी पच्चीस वर्ष। अत्यंत पिछड़ा वर्ग या पिछड़ा वर्ग टू यानी B C one B C two के लिए मिनिमम उन्नीस और मैक्सिमम अट्ठाईस। अनुसूचित जनजाति और अनुसूचित जाति की अगर बात की जाए तो यहाँ पे देखिए मिनिमम उन्नीस और मैक्सिमम तीस, यानी यहाँ पे तीनों के लिए ही न्यूनतम उम्र जो होगी वो उन्नीस वर्ष होगी और मैक्सिमम जो है वो अलग अलग होगा, यानी पच्चीस, अट्ठाईस और तीस। तो यहाँ पे देखिए परीक्षा का जो स्वरूप है वो ओ एम आर पर आधारित होगी, यानी सी बी टी एग्जाम जो होती है ऑनलाइन वो नहीं होगा आपका, यहाँ पे ऑफलाइन एग्जाम होगा, लेकिन ऑब्जेक्टिव आधार पर एग्जाम होगी। यहाँ पे जो दो हज़ार अट्ठारह में ये वैकेंसी आया था उसमें देखिए क्या लिखा हुआ था परीक्षा के स्वरूप एवं पाठ्यक्रम यानी सिलेबस के बारे में कि तीन चरणों में एग्जाम हुआ होने का यहाँ पे लिखा गया था, लिखित, शारीरिक और चिकित्सा। पहले जो है लिखित परीक्षा लेने का बात था, फिर शारीरिक दक्षता और फिर चिकित्सा जांच। लेकिन आप लोग बता दें इस वैकेंसी में भी इसमें चेंजेस किया जाएगा। शारीरिक दक्षता जो परीक्षा है वो आपका पहले लिया जाएगा, यानी फिजिकल टेस्ट आपका पहले और बाद में आपका रिटन टेस्ट होगा, ठीक है। ये आप लोगों का बहुत ज़्यादा चांस है क्योंकि इसमें हर चीज़ में नियम बन गया है। लेकिन अभी इस पर कहना ये जल्दबाजी होगा कि इसमें दौड़ कितना होगा, क्योंकि जो कारापाल कक्षपाल में आया है और उत्पाद सिपाही इसमें अलग अलग कर दिया गया है। तो इसके बारे में हम जब ये वैकेंसी आ जाएंगे तो डिटेल्स में और सिलेबस आप लोगों को बताएंगे परीक्षा का ओ एम आर के आधार पर। लेकिन इतना आप लोग यहाँ ध्यान रखिएगा कि अपना फिजिकल जो टेस्ट है वो पहले होने का बहुत ज़्यादा चांस है, बाद में आपका रिटर्न होगा, फिर आपका मेडिकल टेस्ट होगा। ठीक है, ये तो रहा आपका कि एग्जाम का पैटर्न और स्वरूप। उसके बाद बात करेंगे यहाँ पे देखिए कि एग्जाम जो रिटर्न लिया जाएगा उसमें मिनिमम आपको पास करना अनिवार्य होगा। ठीक है, और सारी दक्षता परीक्षा ये तो आपका क्वालिफाई वाला होगा, लेकिन जो आपका रिटर्न टेस्ट होगा उसमें आपका दो पेपर लिया गया था, मतलब लेने के लिए यहाँ पे 2018 में आया था। अब क्या होने वाला है चलिए उसके बारे में बात करेंगे। देखिए एग्जाम जो आपका होगा रिटर्न टेस्ट, उसमें अनारक्षित के लिए मिनिमम आपका चालीस प्रतिशत लाना होगा, यानी पास करना अनिवार्य है। उसके बाद देखिए अनुसूचित जनजाति और जाति के लिए बत्तीस प्रतिशत, अत्यंत पिछड़ा वर्ग बी सी वन के लिए चौंतीस प्रतिशत, जबकि पिछड़ा वर्ग बी सी टू के लिए छत्तीस पॉइंट फाइव परसेंट और महिलाओं के लिए यहाँ पे बत्तीस परसेंट रखा गया था और इस बार भी यही रखा जा सकता है। ठीक है, बाकी कुछ थोड़ा बहुत चेंजेस होगा तो हम आपको वीडियो बना देंगे, चैनल के साथ बने रहिएगा। आप लोगों का जो लिखित एग्जाम लिया जाएगा इसमें जो पिछला जो यहाँ पे दिया हुआ था कि दो पत्र लिया गया था, पेपर वन और पेपर टू। पेपर वन में आपका क्या था, पांच उपखंड थे जिसमें हिंदी भाषा, सामान्य ज्ञान, सामान्य विज्ञान, सामान्य गणित और अंग्रेजी भाषा के ज्ञान शामिल थे। अब बात करें देखिए हिंदी भाषा ज्ञान में आपको पचास प्रश्न था, यानी पचास मार्क्स के लिए। उसके बाद सामान्य ज्ञान के लिए यहाँ पे पचास प्रश्न, सामान्य विज्ञान के लिए पच्चीस प्रश्न, सामान्य गणित के लिए पच्चीस प्रश्न और अंग्रेजी भाषा के ज्ञान के लिए यहाँ पे पच्चीस प्रश्न। ये आपका पेपर वन ये आपका रहेगा, जो कि एक सौ पचहत्तर टोटल क्वेश्चन आपका होगा। ठीक है, उसके बाद देखिए और अगर डिटेल्स में सिलेबस की बात की जाए तो आपको करना क्या है, क्या क्या पढ़ना है, देखिए ये चीज़ आपको अभी से तैयारी कर लेना स्टार्ट कर देना चाहिए। हिंदी भाषा के अंतर्गत आपका देखिए अनुच्छेद रहेंगे, पद्यांश रहेंगे, व्याकरण आधारित प्रश्न रहेंगे और इसमें उपखंड में बारहवीं स्तर के प्रश्न होंगे, यानी इंटर लेवल के क्वेश्चन होंगे। सामान्य ज्ञान अगर आपको बात की जाए तो देखिए सामयिक विषय, राजनीति शास्त्र, लोक प्रशासन, भारतीय संविधान, इतिहास, भूगोल, झारखंड राज्य के ज्ञान से संबंधित प्रश्न होंगे। ठीक है, और ये भी आपका बारहवीं लेवल के होंगे जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है। ठीक है, बात की जाए सामान्य विज्ञान की तो इस उपखंड में आठवीं स्तर के सामान्य विज्ञान प्रश्न पूछे जाएंगे, यानी जो एट लेवल क्लास के है वही सामान्य विज्ञान आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे। सामान्य गणित में भी आपका आठवीं स्तर के प्रश्न पूछे जाएंगे। और अंग्रेजी भाषा ज्ञान में क्या देखिए अंग्रेजी अनुच्छेद रहेंगे, व्याकरण रहेंगे, अंग्रेजी से हिंदू अनुवाद रहेंगे, अंग्रेजी से हिंदी अंग्रेजी हिंदी से अंग्रेजी अनुवाद रहेंगे, यानी ट्रांसलेशन रहेंगे। और इसमें सारे क्वेश्चन आपका इंटरमीडिएट स्तर के पूछे जाएंगे इंग्लिश में। ठीक है, तो ये रहा संभावित सिलेबस, जो कि आपको बाद में तो हम वीडियो बनाएंगे, लेकिन अभी अगर आप तैयारी करना चाहते हैं तो इस तरह से आप तैयारी कर सकते हैं। ठीक है, प्रश्न पत्र टू की बात की जाए, अच्छा प्रश्न पत्र वन के बारे में थोड़ा सा यहाँ पे आप लोग बता दें देखिए पॉइंट यहाँ पे लिखा हुआ है कि प्रश्न पत्र वन में प्रश्न का पूर्ण अंक दो होगा। प्रत्येक सही उत्तर के लिए दो अंक दिए जाएंगे और प्रत्येक गलत उत्तर के लिए जीरो पॉइंट सिक्स यानी शून्य दशमलव छः छः अंक की कटौती की जाएगी। और परीक्षा की जो अवधि होगी वो तीन घंटे की, यानी पेपर वन के लिए तीन घंटा। और हर एक क्वेश्चन यानी एक सौ पचहत्तर का क्वेश्चन है तो दो मार्क एक एक क्वेश्चन अगर सही होता है तो, अगर गलत होता है तो आपका जीरो पॉइंट सिक्स सिक्स परसेंट काटा जाएगा नंबर। तो दौड़ यानी फिजिकल टेस्ट में आपको क्या कुछ करना है और उसके बारे में आपको बताएंगे। उससे पहले यहाँ पे थोड़ा सा जानकारी दे दें पेपर टू के लिए, यानी jssc जो पेपर टू की एग्जाम लेंगे। पेपर वन का तो आप लोग समझ गए होंगे, लेकिन पेपर टू में आपका क्या होगा, इसमें झारखंड में जो नई नियमावली बनाई गई है स्थानीय जनजातीय भाषा यानी रीजनल लैंग्वेज जो सिलेक्ट किया गया है, उन्हीं किसी एक भाषा में आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा और उन्हीं भाषा में आपको पेपर टू का एग्जाम देना होगा। ठीक है, तो यहाँ पे भी आपका जो मिनिमम अंक है वो थर्टी थ्री परसेंट लाना अनिवार्य है, ये नियम बनाया गया है। तो अब लास्ट में बात कर लेते हैं शारीरिक दक्षता परीक्षा यानी फिजिकल टेस्ट के बारे में, जिसमें शारीरिक मापदंड क्या होगा। देखिए यहाँ पे जो आप लोग स्क्रीन पर अभी देख रहे होंगे कि अलग-अलग कैटेगरी के लिए यहाँ पे ऊंचाई और सीना दिया हुआ है। यहाँ तक आप लोगों को शॉर्ट में समझा देते हैं। ये जो शारीरिक मापदंड है ये आपका जो झारखंड उत्पाद सिपाही में निकाला गया है, कम पूरा मेरे ख्याल से पूरा सेम आने वाला है। अगर कुछ चेंजेस आएगा तो हम आपको अपडेट कर देंगे। ऊंचाई हो, सीना हो, अलग-अलग कैटेगरी हो, वो आपका सेम आने वाला है। इसमें ज़्यादा कुछ चेंजेस हमको नहीं लग रहा है कि यहाँ पे कुछ चेंजेस होने वाला है। लेकिन यहाँ पे देखिए शारीरिक जांच में आपको क्या होगा, एक मील की दौड़ होगी, सात मिनट पुरुषों के लिए, दस मिनट महिलाओं के लिए। ऊंची कूद होगी पुरुषों के लिए चार फीट, महिलाओं के लिए कुछ नहीं। तीसरा होगा लंबी कूद जो कि बारह फीट पुरुषों के लिए, महिलाओं के लिए यहाँ पे कुछ दिया हुआ नहीं है। और चौथा जो है गोला फेंक चौदह सोलह पाउंड, पंद्रह फीट और दस फीट जो महिलाओं के लिए। यहाँ पे आपका फिजिकल टेस्ट में शारीरिक जांच परीक्षा में होगा। ठीक है, तो इसी तरह से हर एक जानकारी आप लोगों तक पहुंचाते रहेंगे। ये जानकारी उन स्टूडेंट्स कैंडिडेट्स के लिए जो स्पेशल ब्रांच की तैयारी कर रहे हैं और आने वाले दिनों में अप्लाई भी करेंगे, तो आप लोगों को कैसे क्या कुछ जानकारी चाहिए था, इसीलिए जानकारी बताने के लिए इस वीडियो को बनाना पड़ा। तो इसी तरह से हर एक जानकारी के लिए चैनल के साथ बने रहिएगा। इस तरह की जानकारी दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि सभी तक इस तरह की जानकारी मिलता रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया।